हेलो एवरीवन, तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग नेक्स्ट चैप्टर अपना Kinematics. ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने unit and dimension, error analysis और वेक्टर, ये सारी चीज़ें ख़त्म कर चुके हम लोग। ठीक है, ये सारे चैप्टर्स जो थे वो ऐसे थे जो हर एक चैप्टर में थोड़ा-थोड़ा यूज होता है। ठीक है, अलग-अलग क्वेश्चंस में यूज हो जाएंगे, लेकिन अगर एक सही तरीके से अगर एक चैप्टर बोला जाए तो अब जाकर के स्टार्ट होगा अपना। ठीक है, तो देखते हैं पहले कि इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं, किसके बारे में पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में हम लोग जो पढ़ेंगे वो ऑब्जेक्ट के Rest या motion के बारे में पढ़ेंगे। कोई भी ऑब्जेक्ट, जैसे मान लो एक बस हो गया, एक ब्लॉक हो गया, ठीक है, वो Rest पे है या फिर अगर मूव कर रहा है तो 10 सेकंड के बाद वेलोसिटी बता दो, displacement बता दो, यही सब चीज़ें कैलकुलेट करेंगे। लेकिन जो भी ऑब्जेक्ट के Rest या motion के बारे में पढ़ेंगे, किसके बारे में, किसी ऑब्जेक्ट के Rest या फिर motion के बारे में, तो उसके motion में रहने का कारण या फिर motion में क्यों है, या फिर अगर Rest पे है तो क्यों Rest, Rest पे है, वो सब चीज़ का रीजन जाने बिना ही पढ़ने वाले हम लोग। ठीक है, यहाँ हम लोग ये नहीं सोचेंगे कि हाँ ऑब्जेक्ट क्यों मूव कर रहा है। अगर वो सडनली सपोज एक ब्लॉक है, अगर ये ब्लॉक अगर इनिशियली 30 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है और थोड़ी देर बाद अगर इसकी वेलोसिटी बढ़ जाती है कि 50 मीटर पर सेकेंड हो गई, तो किस कारण से बढ़ी हमें ये अभी इस चैप्टर में नहीं सोचना है। ठीक है, हमें बस ये देखना है कि 10 सेकंड के बाद वेलोसिटी कितनी हुई, और अगर 50 मीटर पर सेकंड हुई तो बता दो displacement कितना हुआ, एक्सेलरेशन कितना हुआ, ये सब चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, या हम लोग motion का रीजन नहीं ढूंढेंगे, motion का जो रीजन ढूंढने वाले हैं वो हम लोग अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, न्यूटन्स लॉ ऑफ motion, जिसको शॉर्ट में एनएलएम भी बोलेंगे हम लोग। ठीक है, तो इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग ऑब्जेक्ट का motion के बारे में तो पढ़ने वाले हैं, लेकिन उस motion का रीजन जाने भी नहीं पड़ेंगे। ठीक है, एक और चीज़ हमें ध्यान रखना है कि जो भी ऑब्जेक्ट होगा वो हमेशा कैसा होगा, तो point object की बात करेंगे। ठीक है, ये सब कुछ लिमिटेशंस हैं, हमें ध्यान रखना है कि ये जो भी ऑब्जेक्ट होगा हमारा कैसा ऑब्जेक्ट होगा, point object. Point object क्या होगा, जैसे मान लो हो सकता है कि एक बॉल भी हो वो भी point object हो, या हो सकता है कि एक बस हो वो भी point object की तरह ट्रीट कर लेंगे, या कभी ऐसा भी होगा कि एक ट्रेन को भी एक point object की तरह भी ट्रीट करेंगे। ठीक है, कब करने वाले, क्यों करते हैं आखिर ये, आखिर ये point object होता क्या है। तो देखो, जैसे मान लो कोई भी ऑब्जेक्ट जिसके motion के बारे में अगर हम लोग पढ़ रहे हैं, वो अगर इतना ज़्यादा Distance ट्रैवल कर रहा है कि उसके सामने उसका जो डायमेंशन है वो काफ़ी स्मॉल हो, तो उस ऑब्जेक्ट को हम क्या ले लेंगे, point object. जैसे मान लो कि यही अगर बस सपोज दो मीटर की बस है, ठीक है, दो मीटर अमूमन होता भी होगा, दो मीटर की बस है, अगर ये छः हज़ार किलोमीटर दूर चल के जा रही है कहीं पे, तो इसके सामने यार दो मीटर क्या रखना, इसके सामने हम लोग इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बस को हम लोग क्या बोलेंगे, एक point object की तरह मान के चलेंगे कि ये हमारा एक छोटा सा, बहुत छोटा सा बस है जो कि कितना दूर चला गया, छः हज़ार किलोमीटर दूर चला गया है, ठीक है। तो ये जो भी ऑब्जेक्ट जिसके motion के बारे में हम लोग डील कर रहे हैं, अगर वो उसके द्वारा जो Distance ट्रैवल्ड हो वो काफ़ी ज़्यादा हो इन कंपैरिजन टू किसके, उस ऑब्जेक्ट के डायमेंशन के, तो हम उस ऑब्जेक्ट को किसकी तरह ट्रीट करेंगे, point object की तरह। और ध्यान रखना है पूरे चैप्टर में जब तक आपको ये नहीं बोला जाए कि आप ऑब्जेक्ट को एक एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करो, तब तक आपको कैसे ट्रीट करना है, point object की तरह, ठीक है। और वैसे 99% से ज़्यादा क्वेश्चन में जो रहेगा ऑब्जेक्ट को कैसे ही ट्रीट करना है, point object की तरह ही ट्रीट करना है, ठीक है। एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट हमें नहीं लेना है। हाँ, अगर किसी क्वेश्चन में ये बोला गया है कि हाँ ये ऑब्जेक्ट की लेंथ ये रही, ये बता दो, फिर उस केस में हम लोग लेंगे, वहाँ पे हम लोग कंसिडर कर सकते हैं। अदरवाइज हमें कैसे लेना है, point object की तरह, ठीक है। तो पहले लिख लेते हैं कि इस चैप्टर में हम लोग किसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो in this chapter, in this chapter we study about, ठीक है, we study about rest and motion of, we study about rest and motion of a point object, ठीक है, motion of a point object, ठीक है, विदाउट नोइंग इट्स रीजन, बिना उसका कारण जाने हुए। हमें ज़्यादा अभी ये नहीं सोचना कि भाई वो क्यों मूव कर रहा है, ठीक है, क्यों मूव कर रहा है, क्यों थोड़ी देर बाद Rest पे आ गया, ये सारी चीज़ें हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं किसमें, न्यूटन्स लॉज ऑफ motion में, कि कौन सा फोर्स किस ऑब्जेक्ट के motion के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, वहाँ भी डिटेल में जाएँगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि point object क्या होगा, कि इफ, ठीक है, dimension of an object, if dimension of an object, ठीक है, इज नेग्लिजिबल, ठीक है, negligible in comparison to, in comparison to distance travelled by it, अगर उस ऑब्जेक्ट के द्वारा जो Distance ट्रैवल्ड हो, ठीक है, Distance ट्रैवल्ड बाय इट, उसके सामने ये नेग्लिजिबल हो, then object will be considered as, then object will be considered as point object. देखो जैसे मान लो हो सकता है कि कभी एक हाथी का motion ऑब्जर्व कर रहे हो हम लोग, एक चींटी का भी motion ऑब्जर्व कर रहे हो, और दोनों का motion हम लोग दोनों को किसकी तरह ट्रीट कर रहे हो, point object की तरह। तो ये ज़्यादा उस समय हैरान होने वाली बात नहीं है कि यार एक हाथी भी point object और एक चींटी भी point object, हो सकता है दोनों दो दो हज़ार किलोमीटर जा रहे हो, ठीक है। तो इस केस में हमें क्या लेना है, point object की तरह। अमूमन इस चैप्टर में हर जगह हम लोग कैसे ऑब्जेक्ट के बारे में ही डील करेंगे, point object के बारे में ही, ठीक है। चलो अब यहाँ से देखते हैं कि पहले अब ये एक ऑब्जेक्ट जो होगा, ठीक है, ये Rest and motion में कब कहलाएगा, ठीक है। आखिर हम लोग बात कर रहे थे कि इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं किसके बारे में, कि Rest और motion के बारे में, ठीक है। तो ये एक ऑब्जेक्ट कब Rest में कहलाएगा, कब motion में कहलाएगा, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो चलो यार अब डिस्कस कर लेते हैं किसके बारे में, Rest and motion के बारे में, कि आखिर ये होता क्या है, ठीक है। कब एक ऑब्जेक्ट Rest में कहलाएगा, कब एक ऑब्जेक्ट motion में कहलाएगा, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल से ही कंसिडर करते हैं। सपोज आप अपने एक काफ़ी अच्छे दोस्त के साथ मूवी देखने गए, ठीक है। जैसे ही आप मूवी देख करके बाहर आते हो, आप बस स्टॉप पे आए नहीं कि आपकी दोस्त के घर वाले आप दोनों को साथ में देख लिए, ठीक है। जैसे ही साथ में देखे, पता ही है क्या होगा, बेचारे आपको तो पहले मारा पीटा भी गया और उसके बाद आपकी दोस्त को अकेले लेके जाया गया, ठीक है। ये आपकी दोस्त, इसको नाम दे देते हैं जी, ठीक है। आप बेचारे यही खड़े रह गए, आपका नाम दे देते हैं बी, और ये बेचारे उसके मम्मी पापा, ठीक है। चलो मान लेते हैं पापा ही बस देख लिए, देख लेते हैं, मान लेते हैं इनका नाम भी पी से दे देते हैं, ठीक है। अब सोचो कि ये अगर पूछा जाए, जैसे ही थोड़ी देर बाद ये बस से आगे बढ़ने लगी, बस आगे चलने लगी, फिर थोड़ी देर बाद ये बस यहाँ पे पहुँच गई और आप वहीं पे खड़े होकर के बहुत सारी चीज़ें सोचने लगे कि अब क्या किया जाए, ये जी है और ये पी, ठीक है। चलो अगर आपसे पूछा जाए, ठीक है, सबसे पहले आपसे ही पूछ लेते हैं कि यार एक बात बताओ, आपकी जो अच्छी दोस्त है वो क्या motion में है या Rest पे, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे कि यार थोड़ी देर पहले तो मेरे साथ थी, थोड़ी देर बाद वो कहाँ काफ़ी दूर चली गई। तो आपके रिस्पेक्ट में अगर देखा जाए कि बी के लिए, मतलब आपके लिए अगर देखा जाए फॉर बी, जो जी होगी वो किसमें, तो motion में होगी, ठीक है। आपने क्या सोचा सबसे पहले, जो जो हम लोग सोचते हैं उसी से रिलेट करते हैं, उसी से सारी चीज़ें हम लोग निकलेंगे, निकालेंगे कि कैसे हम लोग डिसाइड करते हैं। पहले आपने क्या सोचा कि यार ये थोड़ी देर पहले मेरे साथ थी और उसके बाद ये अभी देखे तो ये काफ़ी दूर चली गई, ठीक है। तो इसीलिए आप बोल रहे हो कि नहीं यार वो तो motion में है, अगर motion में नहीं होती तो अभी भी मेरे साथ होती, ठीक है। लेकिन अगर उसके पापा से पूछा जाए, यानी फॉर पी, अगर उससे पूछा जाए कि ये बताओ कि जी जो है वो Rest पे है या motion में, वो बोले, वो क्या बोलेंगे, यार थोड़ी देर पहले भी तो मेरे साथ में ही थी, अभी भी मेरे साथ ही है, यानी वो किसमें है, Rest पे है। यानी इस पर्सन के लिए जो आपकी दोस्त है वो कैसी है, Rest पे है, ठीक है, जबकि आपके लिए वो motion में है, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्या सोचा फिर, कितना अच्छा होता है कि अगर आपके लिए Rest पे होते और ये पी के लिए motion में होती हो, ठीक है। चलो देख लेते हैं एक बार कि जो देखा आपने, क्या सबसे पहले क्या ऑब्जर्व किया गया, क्या आपने जैसे ही पूछा गया आपसे कि आप बताओ कि जो जी है, जो आपकी अच्छी दोस्त है, वो motion में है कि Rest पे है, तो आपने सबसे पहले सोचा कि थोड़ी देर पहले वो मेरे साथ थी, थोड़ी देर बाद वो मुझसे दूर चली गई। यानी आप किसके बारे में सोच रहे हो, position of G, position of G. एक तरीके से मैं object ले लेता हूं, अगर इन जनरल थोड़ा लिखा जाए तो किसके बारे में हम लोग सोच रहे हैं, पोजीशन ऑफ object के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। दूसरा, ठीक है, दूसरा आपने क्या सोचा एक और चीज कि यार थोड़ी देर पहले और थोड़ी देर बाद, ये उसके फादर ने भी क्या सोचा कि थोड़ी देर पहले और थोड़ी देर बाद, यानी एक और चीज हमारा आ रहा है कि टाइम की भी बात हो रही है यार, कि एक तो पोजीशन की बात हो ही रही है, साथ में किसकी बात हो रही है, टाइम की भी बात हो रही है, ठीक है। और इसके अलावा एक और चीज देखो कि आपने भी क्या सोचा था कि थोड़ी देर पहले मेरे पास थी और थोड़ी देर बाद वो हमसे काफी दूर है। फिर उसने ये, उसके फादर ने भी क्या सोचा, ठीक है, कि वो थोड़ी देर पहले भी मेरे साथ है और थोड़ी देर बाद भी मेरे ही साथ है। यानी एक तरीके से जिस object का motion डील करना था, जिस object के बारे में Rest है, Rest में है या motion में है, ये डील करना था, तो वह उसके बारे में आपने क्या सोचा कि उसका पोजीशन देखा आपने अपने रिस्पेक्ट में, आपने अपने रिस्पेक्ट में देखा और उसके फादर ने अपने रिस्पेक्ट में देखा। लड़की से तो कोई, कोई पूछ भी नहीं रहा, ठीक है। तो यहाँ से देखो आपने क्या पूछा कि किसी ना किसी के रेस्पेक्ट में पोजीशन मेजर कर रहे हैं, तो जिसके रेस्पेक्ट में हम लोग पोजीशन मेजर करेंगे उसको बोलते हैं रेफरेंस। उसको क्या बोलते हैं, रेफरेंस। यानी एक बार सोचो कि एक object जो है वो motion में है या Rest में है, ये डिसाइड करने के लिए हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी। और एक बात और चीज़ मैं बता दूं कि ये दोनों ही सही है, आपके लिए वो motion में भी है और उसके फादर के लिए वो Rest पे में भी है।
मतलब एक ही पर्सन जो है, एक ही ऑब्जेक्ट जो है वो क्या है, motion में भी हो सकता है और दूसरा Rest में भी हो सकता है। तो पहला पॉइंट तो ये निकला कि Rest और motion जो होता है वो एब्सोल्यूट Rest हो या एब्सोल्यूट motion हो, ये ऐसी कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती। क्योंकि अगर एब्सोल्यूट Rest होता तो सबके लिए Rest पे होता है, एब्सोल्यूट motion होता है वो तो सबके लिए motion में होता है। तो ये Rest एंड motion क्या है, एक रिलेटिव टर्म है कि किसके रेस्पेक्ट में देखा जा रहा है। आपके रेस्पेक्ट में motion में, आपके ये उसके फादर के रेस्पेक्ट में वो Rest पे है। तो क्या लिख सकते हैं कि rest and motion are relative terms, rest and motion are relative terms, ठीक है। Rest एंड motion जो होते हैं वो क्या होते हैं, रिलेटिव टर्म्स होते हैं। और एक और चीज कि there is nothing like, there is nothing like absolute rest और, ठीक है, एब्सोल्यूट Rest और motion. एब्सोल्यूट Rest और एब्सोल्यूट motion जैसी कोई भी चीज एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। इवन हम लोग बात करें तो अर्थ भी जो है वो भी motion में है, लेकिन हमारे लिए हम क्या लेकर के चलते हैं, अर्थ को Rest में लेकर के चलते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग नॉर्मल जब भी क्वेश्चन आएगा या हम लोग अपने किसी सामने, जैसे अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, ठीक है, तो हम लोग मान के चलते हैं कि अगर उसके motion को ऑब्जर्व करना है तो हम लोग मान के चलते हैं कि Rest, अर्थ जो है वो किसमें है, Rest पे। तो ये एक और पॉइंट लिख लेते हैं, एक एक करके सारी पॉइंट लिखते जाएँगे कि earth is considered, earth is considered as at rest, ठीक है, एक्चुअल में है नहीं, ये हमारा अजम्पशन है। फिर से यहाँ पे आते हैं कि हमें तीन चीजें मेजर करने की जरूरत पड़ी, एक पोजीशन, दूसरा टाइम और तीसरा कि किसी के रेस्पेक्ट में, जिसके रेस्पेक्ट में मेजर करते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग, रेफरेंस, ठीक है, टाइम के साथ देखना। अगर ऑब्जेक्ट का पोजीशन, अगर Rest और motion को डिफाइन करना हो तो काफ़ी सिंपल यही से बना सकते हैं हम लोग कि ऑब्जेक्ट का पोजीशन अगर चेंज हो रहा हो किसके साथ, टाइम के साथ, और किसके रिस्पेक्ट में, with respect to a reference point, ठीक है, तो किसमें होगा, motion में। अदरवाइज अगर पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है तो किसमें होगा, वो Rest पे। तो डेफिनेशन लिख लेते हैं फटाफट। Rest में क्या होगा कि if position of an object, if position of an object, ठीक है, doesn't change, doesn't change with time, किसके साथ, टाइम के साथ, और with respect to, with respect to a reference point, ठीक है, किसी रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में अगर पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, then object will be, At rest, object will be at rest. Otherwise direct साथ में ही लिख देता हूं कि motion के बारे में इसमें ये भी लिख देता हूं, Rest and motion डेफिनेशन लिख रहे थे हम लोग। Otherwise it will be in motion, otherwise it will be in motion. Otherwise किसमें होगा ये particle, otherwise it will be in motion, ठीक है। तो चलो यार, कुछ जैसे हमने पॉइंट जो देखने हैं इन सब के बारे में कि पोजीशन ऑफ object, टाइम और रेफरेंस के बारे में, ठीक है। तो अब एक बात देखो कि जब भी अगर किसी भी object का motion अगर डील करना हो, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या लेते हैं, एक रेफरेंस, कि जहां से उस object का पोजीशन मेजर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपने यहाँ पे अपने रेस्पेक्ट में पोजीशन मेजर किया, यहाँ पे इनने अपने रेस्पेक्ट में मेजर किया। तो इन जनरल जब अगर object को, object का motion अगर डील करना हो तो हम लोग जिस पॉइंट के रेस्पेक्ट में हम लोग अगर पोजीशन मेजर करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं ओरिजिन, और इसको क्या ले लेते हैं, x इक्वल्स टू जीरो। मान लो इस हॉरिजॉन्टल सरफेस पे एक object मूव कर रहा है, ठीक है, ये object ऐसे मूव कर रहा है, ठीक है। अगर इसका पोजीशन अगर मेजर करना है तो मान लीजिए सबसे पहले हमें एक ओरिजिन लेना होगा, जिसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, x इक्वल्स टू जीरो, यही हमारा क्या होगा, ओरिजिन। अब इस object का जो भी motion हम लोग डील करेंगे, पोजीशन जब भी मेजर करना होगा तो हम किसके रिस्पेक्ट में मेजर करेंगे, इसी पॉइंट ओ के रिस्पेक्ट में, ठीक है। और यही हमारा एक तरीके से क्या होता है, रेफरेंस। जैसे मान लो हो सकता है कि एक कर आप आगे चल के जब हम लोग एक motion अंडर ग्रेविटी का पार्ट पढ़ेंगे तो वहां पे बॉल को थ्रो करेंगे, ठीक है, ऊपर की तरफ हमने 30 मीटर पर सेकेंड से थ्रो कर दिया, ठीक है। वहां पे भी object का जो पोजीशन है वो क्या करेंगे कि यहाँ पे हम लोग एक ओरिजिन ले लेंगे x इक्वल्स टू जीरो या y इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। अब ये क्या होगा, कितना ऊपर जा रहा है, 10 मीटर, 20 मीटर, 40 मीटर, 50 मीटर, जो भी ऊपर जाए, ठीक है। तो हमेशा जब भी अगर object का motion डील करना हो तो सबसे पहले हम लोग क्या लेंगे, एक ओरिजिन, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रेफरेंस पॉइंट, ठीक है। चलो अब एक चीज हमें किसके बारे में देखनी है, एक और चीज टाइम के बारे में, ठीक है। तो देखो यार, अब टाइम जब भी हम लोग डील करेंगे ना motion object का, उस समय ऐसा नहीं होगा कि बारह बज के दस मिनट पे ये ट्रेन यहाँ थी, बारह बज के बीस मिनट पे यहाँ पहुंची। हमारा जो भी डेटा वो दिया हुआ रहेगा ना, तो ऐसे टाइम के हिसाब से नहीं दिया रहेगा कि दस बज के बीस मिनट पे चलना शुरू किया, फिर दस बज के साठ मिनट पे या पचास मिनट पे इतने जगह पे पहुंची, इसकी वेलोसिटी ये रहेगी, ऐसे डील नहीं करेंगे। हम लोग ये देखेंगे कि हमने मोस्ट टाइम इंटरवल दिया रहेगा। हम लोग जब भी बात करेंगे, जब भी अगर किसी object के motion की बात करेंगे तो उसमें हम लोग हमेशा किसकी बात करेंगे, टाइम इंटरवल की, हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। किसकी बात करेंगे, टाइम इंटरवल की। और जिस टाइम पे हम लोग ऑब्जेक्ट का motion ऑब्जर्व करना शुरू करेंगे, उस टाइम को हम लोग क्या ले लेते हैं, t इक्वल्स टू जीरो। उस टाइम को हम लोग क्या ले लेते हैं, t इक्वल्स टू जीरो। जैसे मान लो एक केस लेते हैं, ठीक है, सपोज आपकी दोस्त जो है वो स्टेशन वन से आ रही है ट्रेन से, ठीक है, आप यहाँ पे खड़े उसका इंतजार कर रहे हो स्टेशन टू पे, ठीक है, ये ट्रेन आई, रुकी, आप अपनी दोस्त से मिले, फिर वो ट्रेन चलना शुरू कर दिया थोड़ी देर बाद, ठीक है। अब एक बात सोचो, अब आपने ट्रेन को ऑब्जर्व करना शुरू किया, तो अब इस समय ट्रेन को ऑब्जर्व करना अगर शुरू कर रहे हो तो आपके लिए t इक्वल्स टू जीरो ये होगा। ऐसा जरूरी नहीं कि जो time t equals to zero होगा उस समय पार्टिकल या उस समय ऑब्जेक्ट हमेशा motion स्टार्ट ही कर रहा हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं होता है। हो सकता है कि मैंने जब से ऑब्जर्व करना शुरू किया उससे पहले से ट्रेन चल रही हो। ऑब्वियसली जैसे स्टेशन टू से जब ट्रेन चलना शुरू किया तो वो हमारे लिए t इक्वल्स टू जीरो हुआ, ठीक है, क्योंकि हमारे लिए motion यही से स्टार्ट हुआ, इससे पहले का motion के बारे में हमें कुछ नहीं पता, ना ही हमने ऑब्जर्व किया और ना ही हमें पता है, तो हमारे लिए motion यही से शुरू होगा और ये t इक्वल्स टू जीरो भी यही से होगा, ठीक है, और x इक्वल्स टू जीरो भी हमारे लिए इस केस में यही पे होगा। हाँ, ये बोला जा सकता है कि थोड़ी देर पहले जो पार्टिकल का पोजीशन है वो x equals to minus fifteen metre था, ठीक है, बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन t इक्वल्स टू जीरो कब से होगा, तो जब तक, जब से हम लोग motion को ऑब्जर्व करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एक और भी चीज ध्यान रखनी है कि अगर आपको ये बोला जाता है कि at t equals to ten second उसकी वेलोसिटी, जैसे मान लो एक पार्टिकल के बारे में अगर कभी ऐसे आएगा, काफी ऐसे क्वेश्चन आएंगे कि एक पार्टिकल है जो इनिशियली 10 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से मूव कर रहा है, 5 सेकेंड के बाद उसकी वेलोसिटी 100 मीटर पर सेकेंड हो गई, ठीक है। यहां से देखो क्या बोला गया है कि स्टेटमेंट अगर थोड़ा ध्यान से सुने तो बोला गया है कि एक पार्टिकल इनिशियली 10 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है, यानी ये हमारे लिए t इक्वल्स टू जीरो है, यानी पार्टिकल की वेलोसिटी इनिशियली क्या है, यानी t इक्वल्स टू जीरो पे जब हमने ऑब्जर्व करना शुरू किया उस समय 10 मीटर पर सेकेंड है, और जब हमने ऑब्जर्व करना शुरू किया उसके 5 सेकेंड के बाद t equals to five second पे इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, 100 मीटर पर सेकेंड। अब ये जरूरी नहीं कि ये ऑब्जेक्ट यही से अपना motion शुरू किया, हो सकता है कि वो बहुत दूर से आ रहा हो, ठीक है, हो सकता है, लेकिन हमने ऑब्जर्व यहां से शुरू किया तो मैं यही बोलूंगा कि 5 सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी क्या हो गई, 100 मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो एक बात ध्यान रखना है कि जब भी अगर हम लोग motion को ऑब्जर्व करना स्टार्ट करते हैं वो टाइम हमारे लिए क्या होता है, t इक्वल्स टू जीरो, और आगे के जो भी टाइम इंटरवल दिए हुए रहते हैं कि 10 सेकंड पे ये हुआ, 50 सेकंड पे ये हुआ, 100 सेकंड पे ये हुआ, वो, वो हमारा इस टाइम के बाद की बात होती है, उतने टाइम के बाद, यानी एक तरीके से ये क्या है, टाइम इंटरवल की ही बात होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं ट्रांसलेटरी motion.
ठीक है, ट्रांसलेटरी motion. इससे पहले हमने देख लिया कि एक object Rest में कब कहलाएगा, एक object motion में कब कहलाएगा। अगर एक object motion में है तो उसको डील करने के लिए किस किस चीजों की जरूरत होगी, सब देख लिया हमने। अब देखते हैं ट्रांसलेटरी motion, जिसके बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ से देखो, जब भी अगर एक object ऐसे मूव कर रहा हो कि उसके सारे पॉइंट्स, जो भी object का एक एक पॉइंट अगर आप देख लो, ठीक है, तो सेम Distance कवर करे, ठीक है, या और सेम पाथ पे फॉलो कर रहा हूँ, सेम ट्रैक एक तरीके से एक पैरेलल पाथ फॉलो कर रहे हूँ सारे object, सारे पॉइंट्स जो होंगे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसलेटरी motion. आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मान लो एक रॉड लिया मैंने, ठीक है, ये रॉड है, ये रॉड, ये एक बार देखें तो ये ऐसे स्ट्रेट लाइन पाथ पे ऐसे मूव कर रहा है। स्ट्रेट लाइन पाथ पे मतलब ऐसे पाथ पे मूव करते हुए ये रॉड इस नए पोजीशन यहाँ पे पहुंच गया, ठीक है, इस नए पोजीशन पे पहुंचा। एक और एग्जांपल लेते हैं कि यहां से अगर देखें तो एक रॉड है, ये कुछ अब नए पाथ पे जा रहा है, कुछ इस तरीके के पाथ फॉलो करते हुए वो इस पॉइंट पे पहुंच रहा है, ठीक है, यहां से ऐसा पाथ फॉलो करते हुए यहां पे पहुंच रहा है ऐसे, ठीक है। अब एक बात देखो कि इस केस में क्या हो रहा है, दोनों अगर एग्जाम्पल देखें तो दोनों केस में हम लोग अगर जो पॉइंट कंसिडर कर रहे हैं ए बी, फिर यहाँ पे मान लेते हैं पी क्यू आर, दोनों इस वाले पार्ट में क्या है कि दोनों exactly same parallel path follow कर रहे हैं, दोनों के द्वारा जो Distance ट्रेवल्ड है वो सेम है। चाहे आप कोई भी पॉइंट कंसिडर कर लो, सारे सेम पाथ फॉलो करते हुए और सेम Distance कवर करते हुए जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे भी देखते हैं हम लोग, यहाँ पे भी पॉइंट P हो गया, Q हो गया या R हो गया, ये सारे क्या है, same path, same parallel path follow कर रहे हैं, Distance ट्रेवल्ड हर एक पॉइंट के द्वारा सेम है। तो जो ऐसा motion होगा जब भी object का, तो हम लोग क्या बोल रहे हैं, ट्रांसलेटरी motion. जैसे मैं मान लो अगर मूव कर रहा हूं, अगर मैं अपने हाथ को ऐसे कर रहा हूं तो मेरे हाथ जो है वो अलग पाथ पे जा रहा है, मैं अलग पाथ पे जा रहा हूं, तो ये ट्रांसलेटरी नहीं हुआ। यहाँ पे क्या हो रहा है, हर एक पॉइंट, इस object के हर एक पॉइंट्स जो है वो क्या हो रहा है, ये सेम पैरेलल पाथ फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, जिस कारण से इनके द्वारा Distance ट्रेवल्ड भी सेम है और पाथ तो सेम है ही, ठीक है। तो ऐसे motion को क्या बोलते हैं, ट्रांसलेटरी motion. और उसमें भी अगर पाथ कैसा है, स्ट्रेट लाइन, तो इसको बोलते हैं रेक्टिलीनियर motion. इसको क्या बोलते हैं, रेक्टिलीनियर motion. और वही अगर पाथ कर्व्ड है तो इसको क्या बोलते हैं, कर्वीलीनियर motion. इसको क्या बोलते हैं, कर्वीलीनियर motion. ध्यान रखना कि जब अगर पाथ स्ट्रेट लाइन हो तो रेक्टिलीनियर, अगर पाथ कर्व्ड हो तो कैसा पाथ होगा, कर्वीलीनियर पाथ होगा। क्लियर हुआ ये चीज? तो यहां से डेफिनेशन <coughs> चलो यहाँ से डेफिनेशन ले, लिख लेते हैं कि if an object moves, if an object moves such that, such that all points of object, all points of object move on same parallel path, same parallel path and covers equal distances, equal distances, then motion is called translatory motion. Motion is called translatory motion. वैसे motion को हम लोग क्या बोलेंगे? Translatory motion. ठीक है, उसी में दो हमने टाइप देखे, एक कौन सा होगा रेक्टिलिनियर और एक कौन सा होगा कर्विलिनियर। अगर पाथ स्ट्रेट लाइन हुआ तो रेक्टिलिनियर, अगर पाथ कर्व्ड हुआ तो कर्विलिनियर। एक बात ध्यान रखना कि जो पाथ फॉलो होता है, जब भी एक ऑब्जेक्ट मूव करे और जो पाथ अगर फॉलो किया जाता है उस पाथ को हम लोग बोलते हैं ट्रेजेक्टरी ऑफ motion. उसको क्या बोलते हैं? Trajectory of motion. ध्यान रखना कि path followed by, path followed by a moving object, by a moving object is called trajectory, is called trajectory. ठीक है, आगे चल के हम लोग प्रोजेक्टाइल motion पढ़ने वाले हैं, जैसे बॉल को थ्रो करते हैं। ठीक है, जैसे मान लो हम लोग ये एक बॉल ले लिया हमने, इसको किसी एंगल पे थ्रो किया, तो अब ये कुछ ऐसे मूव करता है, या अब जैसे बैट से बॉल को हिट करते हो तो भी ऐसे ही मूव करता है। तो ये क्या होता है, ये path of the motion of ball है, और यही हमारा क्या होता है, ट्रेजेक्टरी। इस पाथ को क्या बोलते हैं हम लोग, ट्रेजेक्टरी ऑफ motion. ठीक है, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी भी बाद में हम लोग निकाल, निकालेंगे। ठीक है, कभी-कभी क्वेश्चन में भी आएगा कि आप इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी निकालो। तो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी का मतलब क्या हो गया कि कैसे पाथ पे ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है। जैसे यहाँ पे बोला जाए तो पाथ कै-, ऑब्जेक्ट कैसे पाथ में मूव कर रहा है, स्ट्रेट लाइन, तो ट्रेजेक्टरी कैसी होगी, स्ट्रेट लाइन। ठीक है, यहाँ पे नीचे वाले में कैसी होगी, कर्व्ड। ठीक है, यानी एक तरीके से क्या बोल सकते हैं कि अगर ऑब्जेक्ट ट्रांसलेटरी motion परफॉर्म कर रहा हो और उसका जो ट्रेजेक्टरी हो स्ट्रेट लाइन हो तो कैसा motion, रेक्टिलिनियर, अगर कर्व्ड हो तो कैसा, कर्विलिनियर। ठीक है, चलो अब हमने देख लिया एक ट्रांसलेटरी motion के बारे में। ठीक है, कि अगर स्ट्रेट लाइन पाथ हुआ तो हमारा क्या होगा, ट्रांसले-, रेक्टिलिनियर, अदरवाइज कर्विलिनियर। ठीक है, अब हम लोग आते हैं Distance और DISPACEMENT के बारे में बात करते हैं। ठीक है, अब धीरे-धीरे एक-एक करके हम लोग जो क्वांटिटीज हैं, Distance, displacement, speed, velocity, acceleration, ये सारी चीजें पढ़ेंगे। ठीक है, उसी में फिर इक्वेशन ऑफ motion आएगा अपना। तो पहले देखते हैं कि Distance क्या होता है। ठीक है, एक ऑब्जेक्ट है, मूव कर रहा है, देख लेते हैं कि Distance होता क्या है। ठीक है, तो चलो यार मान लेते हैं कि एक पार्टिकल जो है, ये हमने एक्स एक्सिस मान लिया और ये वाई एक्सिस। इनिशियली वो पार्टिकल कहीं यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है, जिसका पोजीशन वेक्टर क्या है, आर आई वेक्टर। मैंने बताया था कि वेक्टर हर एक चैप्टर में अब थोड़े थोड़े यूज आएँगे, यही सब आएँगे, उनका यूज यही है, ठीक है। यहाँ पे ये आर आई कहाँ पे है, ए तक। थोड़ी देर बाद जो पार्टिकल है वो कहाँ पे पहुँच गया, बी पे पहुँच गया, इस पॉइंट बी पे। उस समय position vector R F vector, ठीक है। अब एक बात सोचो कि ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाने का जो है, क्या कोई एक रास्ता होगा क्या? जैसे मान लो सपोज आप अपने घर से स्कूल जाते हो या अपने घर से कोचिंग जाते हो, ठीक है, या मार्केट ही जाते हो, ठीक है, तो उस केस में ऐसा तो है नहीं कि एक ही रास्ता हो। या सपोज अगर आप अपने उस दोस्त से मिलने जा रहे हो, ठीक है, तो उसमें तो अलग-अलग रास्ते आप लोग खोजते ही होंगे। तो वही चीज सोचो कि अगर मान लो अपने घर से वहाँ तक पहुँच रहे हो तो हो सकता है कि बहुत सारे रास्ते इधर, कभी इधर से जाओगे, कभी दूसरे रास्ते से जाओगे, जिधर से खतरा कम होगा उधर से जाओगे। मान लो कि आप इधर से जा रहे हो ऐसे घूम घाम करके, ठीक है, थोड़ा बहुत गिफ्ट वगैरह भी शायद ले भी जाओगे, ठीक है, थोड़ा पाथ यार सही बना लेते हैं, कुछ ज्यादा ही घूम घाम हो गया, ठीक है, ये मान लो पाथ ऐसा हो गया, ठीक है, यहाँ से ए से बी तक ऐसे पाथ पे जा रहे हो, ठीक है, तो Distance हमारा क्या बताएगा, आप क्या बोलोगे, जैसे जाए मिलोगे यार, सपोज आप किसी दिन आप सीधे स्ट्रेट लाइन पाथ पे ऐसे चले गए, ठीक है, ऐसे चले गए सीधे सीधे, उस दिन कुछ नहीं था, यहाँ पे खाली था, सीधे चले गए। लेकिन कभी अगर मान लो काफी अगर ज्यादा मुश्किलें हो तो फिर ऐसे घूम करके जाओगे, क्या बोलोगे यार कि मैं हूं ना काफी बहुत दूर चल गया हूँ, चार किलोमीटर पांच किलोमीटर चल गया हूँ, ऐसे ही बोलोगे। ये चार किलोमीटर चल के आया हूँ, पांच किलोमीटर चल के आया हूँ, ये एक तरीके से क्या है, ये जो पाथ जो आप घूम करके गए हो, जिस पे, पे आपको कम खतरा था, उसकी लेंथ है, वो जो पाथ है उसकी क्या है, ये लेंथ है। यानी ये जो Distance ट्रेवल्ड होता है वो हमें क्या बताता है कि जिस पाथ पे जो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, ठीक है, जिसके बारे में हम लोग डील कर रहे हैं, उस जिस पाथ पे मूव कर रहा है उस पाथ की लेंथ होती है, उस पाथ की क्या होती है, लेंथ। जैसे मान लो यहाँ से वो ये इस पाथ पे जा रहा है, एक नाम दे देते हैं इसको सी। जो पाथ जो है वो क्या है हमारा, ए सी बी, वो पहुँचा जो है वो ए से बी ही है, लेकिन डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन पाथ पे नहीं जा रहा है, वो ए सी बी पाथ पे चल के जा रहा है। और ए सी बी पाथ पे जब चल के जा रहा है तो जो इसकी लेंथ होगी वो क्या होगा हमारा, Distance ट्रेवल्ड। तो Distance ट्रेवल्ड एक तरीके से क्या होता है, Distance ट्रेवल्ड Distance travelled, ठीक है। ये क्या होगा कि लेंथ ऑफ पाथ, ये क्या होगा, length of path followed by object, length of path followed by object. जो भी ऑब्जेक्ट जो मूव कर रहा है वो जिस पाथ पे फॉलो कर रहेगा उसकी लेंथ को हम लोग क्या बोलेंगे, Distance travelled. हम लोग Distance ट्रेवल्ड को किससे डिनोट कर लेते हैं, अगर डी से डिनोट कर लेते हैं तो डी इक्वल्स टू क्या होगा, अगर आप इस पूरे पाथ की लेंथ कैलकुलेट करोगे तो क्या करोगे, ये रहा ये छोटा सा एक डी एल वन वेक्टर, ठीक है, फिर एक छोटा सा डी एल टू वेक्टर, यार एक बात, फिर उसके बाद छोटा सा डी एल थ्री वेक्टर, ऐसे ही बहुत सारे वेक्टर होंगे, ठीक है। ये D L one, D L two, D L three क्या बताता है, तो एक बात अपन सभी को पता होगा, डिफ्रेंशिएशन में पढ़ाया गया होगा कि ये डी एल यानी क्या होता है कि एल वन का, एल का, ये जो पूरा एल है उसका सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट, ठीक है। जैसे मैं अगर कहीं पे लिख रहा हूँ डी ऑफ एक्स, यानी ये क्या है, स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ एक्स, ये क्या है, स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ एक्स, ठीक है। यानी आपने यहाँ पे क्या किया, इस पूरे लेंथ को वो छोटे-छोटे पार्ट में ऐड कर दिया, और छोटे-छोटे पार्ट में ऐड करके सबको अगर ऐड करते जा रहे हो तो ये पूरा लेंथ मिलेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, डी वेक्टर को कैसे लिखे, तो डी एल वन वेक्टर, ठीक है, इसको थोड़ा सा ऐसे डी एल वन वेक्टर का mod plus D L two vector का मॉड, ठीक है, चूंकि हमें क्या करना है, इसकी लेंथ बस मेजर करनी है। अभी हमने बात किया कि, कि Distance ट्रेवल्ड क्या होता है कि लेंथ ऑफ पाथ, तो हमने ये एक वेक्टर प्लस ये, ये सारे सबको ऐड कर दिए, तो डी एल थ्री वेक्टर, ठीक है, प्लस ऐसे ही बहुत सारे जाएगा, ये डी एल वन, ये सब छोटे छोटे पार्ट्स हैं, इनको हमने क्या ले लिया, वेक्टर के फॉर्म में ले लिया, ठीक है। और इसी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, थोड़ा इंटीग्रेशन के फॉर्म में लिखे तो डी एल आई वेक्टर का जो मॉड होगा उस पूरे का समेशन, तो उसको कैसे लिख लेते हैं, इंटीग्रेशन साइन से। तो यही हमारा क्या हो गया, Distance ट्रैवल, ठीक है। अब एक बात सोचो, ठीक है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हो सकता है कि अलग-अलग जितने तरह के पाथ हुए उतने तरह का, उतना ज़्यादा अलग-अलग तरह का Distance भी ट्रैवल हो सकता है, ठीक है। ये कैसी क्वांटिटी होगी, तो ये हमारे पास, हम लोग एक बात देखो, ये क्या कर रहे हैं, जो ये वेक्टर है इसके मॉड को ऐड कर रहे हैं, इसके मॉड को, इसके मॉड को, तो जब सबके मॉड को ऐड करेंगे तो हमें कैसी क्वांटिटी मिलेगी, तो सबका मैग्नीट्यूड कैसी क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी, और सबका समेशन भी क्या मिलेगा, स्केलर क्वांटिटी। तो Distance ट्रेवल्ड कैसी क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी। कैसी क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी। अगर हम इसका एसआई यूनिट लिखे, एसआई यूनिट अगर लिखे तो एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर। इसके अलावा और भी क्या क्या यूनिट हो सकते हैं, तो सीजीएस यूनिट हो सकता है सेंटीमीटर, ठीक है। कुछ अदर यूनिट्स में क्या, किलोमीटर, मिलीमीटर, डेसीमीटर, डेकामीटर, हेक्टोमीटर, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा अपने पास किसके बारे में, Distance ट्रैवल्ड के बारे में। मतलब जो भी पाथ, जिस पाथ पे ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है उसकी लेंथ ले लेंगे। एक छोटा सा सवाल कर लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि एक ऑब्जेक्ट एक सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, वैसे ये सर आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में किया भी होगा कि ये रेडियस क्या है, आर, और ये भी रेडियस are है। पार्टिकल जो है ए से बी तक मूव कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ से देख लो Distance ट्रेवल, अगर इस पाथ पे जा रहा है ए सी बी पाथ पे, तो Distance डी वन ट्रेवल कर रहा है, तो डी वन की वैल्यू किसके बराबर, तो जो इसकी लेंथ होगी, लेंथ कितना भाई, तो पाई इंटू are. अगर वो इस पाथ पे जा रहा होता, ठीक है, तो Distance कितना, डी टू, तो डी टू की वैल्यू टू आर। यानी एक बार देखो, जब भी अगर हमें Distance ट्रैवल्ड कैलकुलेट करना हो, सीधा सीधा क्या करेंगे, ये देखना है कि जिस पाथ पे ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है उसकी लेंथ क्या है। क्लियर हुआ? चलो अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं DISPACEMENT के बारे में। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं DISPACEMENT, ठीक है। चलो अब DISPACEMENT के लिए मान लेते हैं कि एक पार्टिकल जो है, ये हमारा पहले एक्स, एक्स एक्सिस मान लिया, ये Y axis. Particle initially point A पे है और उसका पोजीशन वेक्टर क्या है, ए, सॉरी आर आई, क्या है, आर आई वेक्टर। थोड़ी देर बाद उस पार्टिकल का जो पोजीशन वेक्टर है वो कितना हो गया, आर एफ वेक्टर, ठीक है, ये रहा आर एफ वेक्टर। अब एक बात देखो कि अगर पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर पहले क्या है, आर आई, बाद में आर एफ, वो पार्टिकल मान लो इस ए सी बी पाथ पे मूव करते हुए गया है, ऐसे मूव करते हुए गया है, ठीक है। अब इस केस में अगर हमें DISPACEMENT वेक्टर निकालना है तो हमेशा ध्यान रखना DISPACEMENT हमें क्या बताएगा कि चेंज इन पोजीशन वेक्टर, कि ऑब्जेक्ट का जो पोजीशन है उसमें कितने का चेंज आया, ठीक है। और अगर कितने का चेंज आया वो कैसे निकालते हैं, तो यहाँ से इनिशियल्स को पकड़ो और ये फाइनल को, ठीक है। तो यहाँ से देखो, मान लेते हैं कि जब पार्टिकल थोड़ा यहाँ पे पहुंचा, एक छोटा छोटे पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं इसको, जैसे वहां पे हमने Distance को क्या किया था, छोटे छोटे पार्ट में उसकी लेंथ निकालनी थी, वहां पे हमें क्या करना था, इसकी लेंथ निकालनी थी, तो इस सबको छोटे छोटे पार्ट को हमने ऐड किया था। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे पार्टिकल के पोजीशन में जो चेंज होता है वो निकालना रहता है।
चलो, जब पार्टिकल मान लो कि यहाँ से अगर इस पॉइंट पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुँचा है तो उस केस में DISPACEMENT कितना होगा, तो देख लेते हैं कि पोजीशन में कितने का चेंज आया, तो इनिशियल से फाइनल को ज्वाइन कर दो, तो ये हमारा क्या हो गया, तो डी एल वन वेक्टर। यहाँ से जब यहाँ पहुँचा तो कितने का चेंज आया, तो डी एल टू वेक्टर। ऐसे ही बहुत सारे इनफाइनाइट टाइप चेंज आएँगे और पार्टिकल कहाँ पे पहुँचेगा, इस पॉइंट बी पे, ठीक है। तो फाइनली जो यहाँ से अगर देखेंगे तो इन सब का जो रिजल्टेंट होगा, जो मान लेते हैं टोटल एन वेक्टर है, तो सबका रिजल्टेंट क्या आएगा, तो इनिशियल जो फर्स्ट वेक्टर है उसके टेल से लास्ट वेक्टर के हेड को ज्वाइन करेंगे, यही क्या होगा, तो ये हमारा क्या होता है, ये नेट DISPACEMENT वेक्टर होगा, जिसको हम लोग क्या लिखेंगे, डेल्टा आर वेक्टर। और डेल्टा आर वेक्टर हमारा क्या हो जाएगा, तो delta R vector equals to D L one vector plus D L two vector plus D L three vector plus ऐसे ही जाएगा। अब एक बात सोचो, ये सारे वेक्टर को ऐड कर रहे हैं तो हमें क्या मिलेगा, एक वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। वहाँ पे हम लोग मैग्नीट्यूड को ऐड कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, एक पूरा पूरा वेक्टर ऐड कर रहे हैं। तो वेक्टर को ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, वेक्टर क्वांटिटी। और इसी को थोड़ा सा अगर इंटीग्रेटेड फॉर्म में लिखे, इंटीग्रेशन के फॉर्म में, तो क्या आएगा, D L I vector I equals to one से लेके एन तक, ठीक है। यही हमारा क्या हो गया, डेल्टा आर वेक्टर, और यही क्या हो गया एक तरीके से हमारा DISPACEMENT वेक्टर, ठीक है। ये क्या होगा, DISPACEMENT वेक्टर, ठीक है। अब एक बात देखो, डेल्टा आर वेक्टर ये हमारा यही मिल गया कि चलो भाई DISPACEMENT मिल गया, कोई दिक्कत नहीं, अच्छी बात है। यहाँ से आप ट्रायंगल रूल अप्लाई करते हैं, क्योंकि ये सारा ऐड करना तो अपने बस की बात है नहीं कि छोटे-छोटे पार्ट को लेकर के ऐड करते रहे। ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, हमें ये निकालना है। तो एक काम करते हैं, triangle law of vector addition apply करते हैं। तो क्या लिख सकते हैं, from triangle law of vector addition, ठीक है, ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन। अगर triangle law of vector addition हम लोग अप्लाई करें तो क्या मिलेगा अपने को, तो ये इन दोनों का रिजल्टेंट ये, तो क्या लिख सकते हैं, R I vector plus delta R vector किसके बराबर, आर एफ वेक्टर, यही आएगा। यानी हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो delta R vector equals to R final vector minus R initial vector, ठीक है, आर फाइनल वेक्टर माइनस कितना आएगा, आर इनिशियल वेक्टर, ठीक है। जब भी अगर आर इनिशियल दिया हो, आर फाइनल दिया हो, क्या करेंगे, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे। डायरेक्शन क्या होगा ये पहले देख लेते हैं। DISPACEMENT कैसी क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सारे वेक्टर को ऐड कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली कैसी क्वांटिटी मिलेगी, वेक्टर क्वांटिटी। डायरेक्शन क्या होगा, तो ये रहा कौन सा, इनिशियल पोजीशन और ये फाइनल, तो डायरेक्शन जो होगा वो हमारा हमेशा से क्या होगा, तो initial position to final position, initial position to final position, ठीक है। पार्टिकल के इनिशियल पोजीशन को देखो, फाइनल पोजीशन को देखो, दोनों को ज्वाइन कर लो। डायरेक्शन कहाँ से कहाँ, इनिशियल से फाइनल की तरफ, ठीक है। अगर मान लो आर इनिशियल और आर फाइनल, ठीक है। एक और चीज देखते हैं, अगर एस आई यूनिट देख लेते हैं तो एस आई यूनिट जो आएगा वो क्या होगा, मीटर हो जाएगा। सी जी एस यूनिट क्या हो जाएगा, तो सी जी एस यूनिट सेंटीमीटर। इसके अलावा जो भी मिलीमीटर, जो भी यूनिट हमने Distance की देखी थी सब इसका हो सकता है। कभी-कभी ऐसा रहेगा कि आर आई और आर एफ दोनों वेक्टर फॉर्म में दिए रहे। मान लो आर आई वेक्टर दे रखा है X I cap plus Y J cap plus Z one K cap, ये वाई वन और Z one. Are final vector क्या दे दिया, X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap. तो डेल्टा आर वेक्टर कैसे निकालेंगे, तो ये चीज़ें हमने वेक्टर में सीख रखी है कि दो वेक्टर दिए हुए कंपोनेंट के फॉर्म में, दोनों सब्ट्रैक्ट करना है तो क्या करेंगे, X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap plus Z two minus Z one K cap. Magnitude निकालने की बात हो तो डेल्टा आर वेक्टर को क्या लिखेंगे, तो स्क्वायर रूट ऑफ क्या लिख सकते हैं, ये एक तरीके से क्या है हमारा डेल्टा एक्स, ये क्या है तो डेल्टा वाई, और ये क्या है हमारा डेल्टा जेड। ये क्या बताएगा, change in position along X axis, ये अलोंग वाई और ये जेड एक्सिस। तो डेल्टा एक्स का स्क्वायर प्लस डेल्टा वाई का स्क्वायर और प्लस डेल्टा जेड का स्क्वायर, यही आएगा। ये हमारा मैग्नीट्यूड निकल गया, ठीक। चलो अब हम लोग देखते हैं कि Distance और DISPACEMENT के बारे में थोड़ी बहुत बातें देख लेते हैं, ठीक है। जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको कि जब भी अगर एक ऑब्जेक्ट का motion डील करना हो तो सबसे पहले क्या करते हैं कि एक एक्स ओरिजिन लेते हैं, जिसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, एक्स इक्वल्स टू जीरो से, ठीक है। कुछ क्वेश्चन लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल ले, ले करके और उसमें देखते हैं कि पार्टिकल जो है उसका इनिशियल पोजीशन मैं दे दूंगा, फाइनल पोजीशन दे दूंगा और उसके बाद हम लोग Distance और DISPACEMENT भी लिखेंगे। मान लो कि ये particle x equals to zero है, ठीक है। इनिशियली पार्टिकल जो है वो यहीं पे है, या मैन जो भी मान सकते हो यहाँ पे है। थोड़ी देर बाद वो x equals to thirty metre पे है, ठीक है। तो यहाँ से ये इनिशियल हो गया और ये फाइनल हो गया, ठीक है। अब यहाँ से देखिए कि स्ट्रेट लाइन पाथ पे ही जा रहा है, ठीक है। तो ये Distance कितना होगा, कितना Distance ट्रेवल करेगा, थर्टी मीटर। DISPACEMENT कितना होगा, वो भी किसके बराबर, थर्टी मीटर। DISPACEMENT का डायरेक्शन इनिशियल से फाइनल की तरफ, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक। अब अगर मान लो एक एग्जांपल और देखें कि जिसमें particle x equals to zero यहाँ पे हो वो कहाँ तक गया, x equals to thirty metre तक। पार्टिकल जो रहेगा वो x equals to thirty metre तक जाएगा, ठीक है, थर्टी मीटर तक जाएगा और उस केस में थोड़ा बहुत लौट के भी आ गया। कहाँ तक लौट के आ गया, x equals to ten metre तक लौट के आ गया। अब इस केस में अगर Distance ट्रैवल निकाले तो Distance किसके बराबर हो जाएगा, तो यहाँ से थर्टी और ये कितना लौट के आया ट्वेंटी, तो चला कितना फिफ्टी मीटर। यहाँ से देख रहे हो कि जो पाथ है, जिस पाथ पे वो चला है उसकी लेंथ को हम लोग बोलते हैं Distance. तो ये थर्टी प्लस ट्वेंटी कितना आ जाएगा फिफ्टी। लेकिन वही अगर बात करें DISPACEMENT की तो वो कितना होगा, DISPACEMENT कितना, तो यहाँ से देख सकते हैं इनिशियल ये रहा, फाइनल ये रहा, कितना हुआ टेन, किधर की तरफ, राइट डायरेक्शन में। हमें भी पता है ओरिजिन से राइट की तरफ जाओ कैसा होता है, पॉजिटिव, इधर जाओ नेगेटिव। तो ये कितना होगा DISPACEMENT, तो ये कितना हो जाएगा टेन मीटर के बराबर। तो यहाँ से देख लो पार्टिकल सेम, motion सेम, लेकिन फिर भी Distance और DISPACEMENT क्या हो रहा है अलग अलग। ये कब हुआ अलग, इस केस में अलग नहीं था, लेकिन इस केस में अलग हो गया। एक एक करके ऐसे ही पॉइंट्स देखते जाएंगे। वो तब अलग हुआ जैसे ही पार्टिकल ने अपने motion का डायरेक्शन चेंज कर लिया। जैसे ही पार्टिकल के motion का डायरेक्शन चेंज होगा वैसे ही Distance और DISPACEMENT अलग-अलग हो जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या लिख सकते हैं कि if a moving body, if a moving body changes its direction of motion, changes its direction of motion, direction of motion, then distance and displacement will be different. Then distance and displacement will be different, will be different. वैसे ही क्या हो जाएगा, Distance और DISPACEMENT दोनों डिफरेंट हो जाएंगे, ठीक है। चलो एक और एक चीज देखते हैं। जैसे मान लो सपोज वो x equals to zero से यहाँ से चलना शुरू किया, पहले वो पार्टिकल या वो मैन कहाँ तक पहुंचा, x equals to fifty metre तक, ठीक है। फिर लौट करके वो यहीं तक आ गया, मतलब इनिशियल पोजीशन भी यही और फाइनल पोजीशन भी यही, इनिशियल भी यही है फाइनल भी यही है, मतलब एक तरीके से घर से चला और घर पे ही आ गया। उस केस में हम लोग अगर हम लोग देखें तो 50 मीटर गया और 50 मीटर आया, यानी हमारा Distance जो है वो कितना 100 मीटर होगा। लेकिन अगर बात हो DISPACEMENT की तो आप क्या होगा कि ऑब्जेक्ट के पोजीशन में किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं आया, क्योंकि इनिशियल और फाइनल दोनों क्या है सेम ही जगह, यानी DISPACEMENT कितना जीरो, ठीक है, DISPACEMENT कितना जीरो। ये हमें क्या बता रहा है कि एक पार्टिकल का, यहाँ भी पार्टिकल ने अपना motion का डायरेक्शन चेंज किया, इसीलिए Distance और DISPACEMENT अलग-अलग हुए। लेकिन अगर मान लो कि ये क्या, एक और पॉइंट हमें क्या बता रहा है कि पार्टिकल का जो DISPACEMENT है वो हो सकता है कि जीरो भी पॉसिबल हो सकता है, लेकिन यहाँ से देख सकते हैं कि किसी भी केस में पार्टिकल का DISPACEMENT वो डिक्रीज नहीं हो रहा है, सॉरी पार्टिकल का जो Distance है वो कभी डिक्रीज नहीं हो रहा है, चाहे motion का डायरेक्शन चेंज हो या ना हो, कंटिन्यूअसली क्या होगा, इंक्रीज होगा और कभी भी जीरो नहीं हो सकता है, ठीक है। तो एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग, उसके बाद सारे पॉइंट्स एक एक करके लिख लेते हैं। ये x इक्वल्स टू जीरो हुआ, पहले मान लो x equals to fifty metre तक गया, उसके बाद वो लौट करके यहाँ तक पहुँचा, ठीक है, x equals to minus thirty metre तक। अब अगर पूछा जाए कि Distance बताओ तो Distance ट्रैवल्ड कितना, तो पहले 50 गया, 50 आया, कितना 100, और इधर की तरफ 30, कितना आ जाएगा 130 मीटर। और अगर DISPACEMENT की बात करें तो किसके बराबर, तो इनिशियल पॉइंट ये रहा, फाइनल पॉइंट ये रहा। इनिशियल से क्या करेंगे, फाइनल को ज्वाइन करेंगे, ठीक है। किधर आ रहा है माइनस थर्टी, DISPACEMENT क्या आ रहा है माइनस थर्टी मीटर, क्योंकि वो किधर के डायरेक्शन है, नेगेटिव डायरेक्शन है। अब एक एक करके जो पॉइंट हमने ऑब्जर्व किया वो लिखते हैं। पहली चीज कि अगर मूविंग object जो है अपना डायरेक्शन ऑफ motion अगर चेंज करता है तब क्या होता है, Distance और DISPACEMENT अलग होते हैं। दूसरा, मूविंग object का जो Distance ट्रैवल्ड होगा वो कभी भी जीरो नहीं हो सकता है, क्योंकि सारे केस ऑलमोस्ट हमने देख लिए कि जब पार्टिकल स्ट्रेट लाइन पाथ में मूव कर रहा है तो सारे केस हमने और देख लिए, कहीं भी Distance जीरो नहीं हो सकता है। तो पहला पॉइंट क्या होगा कि for a moving object, for a moving object distance travelled, distance travelled, ठीक है, can not be zero, can not be zero, it will always increase, it will always increase, ठीक है ना, कब तक, till it stops, till it stops. एक object, मूविंग object के लिए जो Distance ट्रैवल्ड होगा वो हमेशा क्या हो रहा है, इंक्रीज होता हो, होते रहेगा, चाहे वो डायरेक्शन ऑफ motion चेंज हो या नहीं हो, ठीक है। दूसरा कि DISPACEMENT जो होगा वो हो सकता है जीरो भी, और यहाँ पे क्या देखा हमने, नेगेटिव भी हो सकता है। अब एक बात देखते हैं, नेगेटिव डायरेक्शन साइन जो आ रहा है वो क्या बता रहा है हमें, नेगेटिव साइन हमें क्या बता रहा है कि वो डायरेक्शन ऑफ DISPACEMENT बता रहा है। नेगेटिव साइन जो है ऐसा नहीं कि वो जीरो से छोटा है, किसी भी वेक्टर क्वांटिटी का जो साइन होता है वो हमेशा किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, डायरेक्शन को, ठीक है। तो पहली चीज़ तो लिख लेते हैं कि displacement of an object, of an object Can be zero हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है और नेगेटिव, ठीक है। लेकिन नेगेटिव साइन क्या शो करेगा? And negative sign shows direction of displacement. क्या देगा हमें? डायरेक्शन ऑफ DISPACEMENT देगा। नेगेटिव साइन हमें क्या देगा? डायरेक्शन ऑफ DISPACEMENT, क्यों? पार्टिकल इधर की तरफ डिस्प्लेस हुआ है। पॉजिटिव यानी पार्टिकल राइट डायरेक्शन में डिस्प्लेस हुआ है, ठीक है। एक और चीज हमें जो ध्यान रखनी है कि यहाँ से देखो Distance और DISPACEMENT में क्या रिलेशन है, इक्वल है। यहाँ पे स्मॉलर, यहाँ पे भी स्मॉलर, यहाँ पे भी स्मॉलर, यानी कि या तो Distance अपॉन DISPACEMENT, Distance या DISPACEMENT का जो मैग्नीट्यूड होगा वो या तो बड़ा इक्वल होगा। चलो एक पॉइंट हमने क्या देखा कि Distance जो होगा वो क्या होगा, या तो ग्रेटर देन और इक्वल टू किसके, DISPACEMENT के। मैग्नीट्यूड की बात हो रही है यहाँ, डायरेक्शन तो हमें होता ही नहीं Distance में, तो डायरेक्शन कंपेयर करने की जरूरत है ही नहीं। तो क्या लिख सकते हैं कि Distance upon Distance sorry DISPACEMENT, ठीक है, will always be greater than equal to 1, ठीक है। तो ये हमारा कुछ पॉइंट्स था Distance और DISPACEMENT के बारे में। अगली क्लास में हम लोग स्पीड, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पार्ट शुरू करेंगे, ठीक है। चलो थैंक।